गुद्ध मॉर्निंग ओल उफ यू वेलकम डू प्रिज्विम अकेडमे इस लोई साराफ जैसे कि आपने अभी देखा आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिंग बपन बात करेंगे जैसे कि अभी आपने सुना होगा मैं हमार वर्मा जिसको बोलते हैं उसमें सेना ने अपना सासन कर लिया तो वहाँ पास पूरे का पूरा डिमोक्रासी खतम हो चुकी है ठीक है लेकिन इंडिया ने अभी तक इसके अंगेश्ट कोई भी कमेंट नहीं किया जब भी इंडिया से पूछा गया USA ने बोला चाइना तो बोल रहा है कि कैसी इंडिया क जल्दी कमेंट करें लेकिंडिया कमेंट करने से बच रहा है इंडिया ने बोला हम क्यों नजर बनाया हुए है हम सारी उसमें नजर बनाया रखे है कोई भी घटना हो और हम नजर बनाया रखें इंडिया ने कभी अभी तक कोई भी सक्त कदम नहीं उठाया है लेकिन चाहि भी आर्मी का अगेंश्ट बोला हाना तो आर्मी क्या करेगी चायना तो चाह रहा है कि अगर आर्मी के कोई कमेंट करें इंडिया आर्मी के उपर तो चायना उनकी आर्मी से जाके वार्ता लाप करें और सब सेटाप मान ले अपना हाना तो मैं मार को अंगेश्ट इंडिया वो यूस करना चाह रहा है लेकिन यहीं इंडिया की पॉल्सी है कि अभी वो कुछ नहीं बोल रहा था लेकिन अभी हुआ क्या हाली में Asian Country अपनी Asian Country Asian Country का ग्रुप है इसमें 10 Country आती है इसका मुख्याल इसका मुख्याला Jakaarta में है इसका मुख्याला Jakaarta में है और इस टेबल कभ हुआ था 1967 में यह स्टेबल हुआ था अब इसकी main बात क्या है इसका part India is not the part of this group इंडिया इस نौट दा पार्ट of this міrंप टीक है लेकिन फिर भी यह ये ग्रूप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेट है इंडिया के लिए अपन समझते हैं क्यूं देखो पहले तुपन ये देखते है कि एशन कंट्री में कौन कौनी कंट्री है अना सो देखो एशन कंट्री अपनी कौन कौनसी है हथा थाईलेंड अना वियतनाम कमोडिया लाओस इंडोनेशिया फिलिपिन्स इंडोनेशिया थाइलेंड वियतनाम कमोडिया लाओस इंडोनेशिया फिलिपिन्स उसके बाद मलेशिया उसके बाद बर्मा बर्मा इसको मैमार बोलते हैं अपन उसके बाद अपना आएगा ब्रुनेई ब्रुनेई उसके बाद सिंगापूर थाइखे बाद एक, दो, तीन, चार, पांच, चार, साथ, आट, नो, दस 10 कंट्रीस हो गई ये अपने 10 कंट्रीस है असी अन कंट्रीस थाइखे इन सब के बीचे मीटिंग हुई तो इसे विचार क्या अगया कि actually मैं किया क्या जाए क्योंकि इस्तिती बहुत ज़्यादा खराब है वहाँ नॉर्मल लोगों की हाना तो इनमें 5 पॉइंट बनाए गए पाँच पॉइंट इनका ये कहना था कि हम 5 5 पॉइंट्स की एक सीट बनाएंगे हाना इसको वह अपने जो सेनर के अदर्च अपने मयामान में जिनका भी सासन चल रहा है उनके साइट भेजेंगे हाना फिर उसके बाद अगर वह उसको मानता देते हैं तो बात आगे बढ़ेगी ठीक है अब वह 5 पॉइंट्स की आपन वो डिसकर्स करते हैं ठीक है पहला पॉइंट्स की आथा उसका हाना वाइलेंस सुट भी इंडेट अप आपको यहाँ दिख लोगा 5 पॉइंट्स हाना यह निस्पेपर ही कटिंग अपनी तो पहला पॉइंट्स की आपको सिंपल भाद आप समझा देते हैं अपन हाना आप उसको पढ़ लेंगे इंगले से पूला लिखा हुआ है उसको हम हिंडी में समझा देते हैं हाना पहला पॉइंट क्या था वाइलेंस वुड भी इंडेट अप जो भी वाइलेंस वहाँ हो रही है जनता को उपर गोलियां चला जा रही है बहुत अप्तचार हो रहा है वो बंद होना चाहिए उसका पहला पॉइंट सा हाना सेकेंड पॉइंट क्या है अपना कि हमारे साथ मतलब जो एसियन कंट्रीज हैं हाना उनके साथ उनकी बाते होनी चाहिए मतलब डिसकसा नो बैठा को समझा निकले उसका कुछ हाना तो उनके साथ उनकी बैठा होनी चाहिए हाना थर्ड नमबर क्या है कि अपने पुरे एसियन के ग्रुप से एक इंसान एक को चुना जाएगा हाना वो उसे मलेसिया भेर सौरी म्यामार भेर आएगा हाना तो तो टॉक विद म्यामार हाना म्यामार से बात करने के लिए एक जो पुरे ग्रुप का एक किसी को बेजा जाएगा हाना अब उसके बाद पॉइंट क्या था कि जिसको बेजा जाएगा उससे जिस जिस इस्थान में घूमने का वो उसकी इच्छा होगी मतलब वो जहाँ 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 कारी लेना चाहता उसे वहाँ जाने की पूरे संद्धता मिलनी चाहिए ठिक है उसका चोथा पॉइंट था और पांचवा पॉइंट था सबसे इंपॉर्डन पॉइंट था कि म्यामार को हमसे financial help लेनी होगी financial help क्यों लेनी होगी यह क्यों पॉइंट दे रहा है अपन क्योंकि वहाँ की सेना का थो ठीक है लेकिए वहाँ की जो आम नागरिक है उनके पास बहुत क्राइसिस है तो वो सही से रहे पाए जब तक कि यह सासन चल रहा है इनका सेना का तब तक यह भी है कि उनको कोई दिक्कत नहीं हो इसलिए क्या है कि financial help लेने के लिए बिल्कुल सामने खड़े हो गया है यह हाना अब इंडिया का क्या इसमें पार्ट हुआ कि इसके पूरे अगेंश्ट है USA इसके पूरे अगेंश्ट में था पदा है क्यों बाकि सारी कंट्रीस भी से अगेंश्ट में ACM को छोड़के क्योंकि दिक्कत क्या है कि इसमें कहीं भी इन पार्ट पॉरेंट जो आपको दिख रहे हैं इसमें कहीं भी यह डिसकस नहीं किया गया है कि यहां वापस से लोकतंद की स्थापना कैसे हो यहाँ वापस है डेमोक्रासी कैसी लाए जाए जो इसकी चुनिवी सरकार थी उसको वापस गद्धी में कैसा बैठाया जाए तो इसके बारे में इन पाचों पॉइंट बिल्कुल भी डिसकेसन नहीं किया गया इसलिए जो USA है और बाकी कंट्रीद है यह इसके अगेंस्ट है लेकिन पॉइंट कहा है है टर्निंग पॉइंट जो की इंडिया था जो अभी तक इसके लिए एक वर्ड भी नहीं बोल रहा था जो कि एक ही सब्द बोलता था कि हम नजर बनाया हुए है उसने इसका समर्थन किया है खुले आम आके उसने इसका समर्थन किया है अब समर्थन करने का रिजन क्या है कि यह उसकी आर्मी के अगेंस्ट नहीं है यह उसके आर्मी के अगेंस्ट नहीं है यह उसके आर्मी के साथ है और वहाँ पास इस चतिकों सुधानने के लिए बात हो रही है अब ये बात होती है कि इंडिया इसके आर्मी के अग्याश्ट क्यों नहीं जाना चाह रहा है तो इसका सबसे बड़ा रीजन अब को आप समझ में आएगा जो मेंट पॉइंट है इस चीज़ का अब आपको जैसे आपको ये पता है एसेयन कंट्रीज जिसमें इंडिया पार्ट नहीं है तो वो इतने इस पॉट्रेंट क्यों इंडिया के लिए 1992 में जब इंडिया की गवर्मेंट थी उसने लुक इस्ट पॉलसी अपनाई थी उसे कारण उसे जो अपने East के देश हैं एस वेस्ट नॉर्थ साओ जानू आप एस्ट वेस्ट नॉर्थ साओ अब जब मैप देखते हो तो इस साइड़ कंट्री को इस्ट वेस्ट उपन ना और निचे साउथ हाना जो अपने इस्ट ही कंट्री सी उसके साथ ज्यादा व्योहर बराने के बारे में सोचा हाना तो इसको लुक इस्ट पॉलसी बोलते हैं पने 1992 में इंडिया में थी हाना ये इंडिया में शुरुआत हुई थी इसके अब आप इ उनको अपने रिपाब्लिक डे में ऐसा चीफ केट्स इन्वाइट किया था हाना मतलब ये ग्रुप बहुत ज़्यादे इंपोर्टनस रखता अपने लिए हाना अब देखो अब आपको ये जानना है कि इंडिया इंडिया ने समर्थन किया क्यों इसका हाना तो आप पहली समझो कि इंडिया उसकी सेना का जो उसकी आर्मी है म्यामार की उनके अगेंट सीधे क्यों नहीं बोल रहा है हाना तो आपको आप जैसे आपको ये बोला दिखा हाना आपको पूरी अर्थ दिखी हाना आप इसको जूम आउट कर रहे हैं आपन जूम आट हुआ हाना ये इसकी अपने स्टेट दिख रहे हैं हाना जिसमें आपको और अचरप्रदेश दिख रहा है हाना अर्णाचरप्रदेश दिख रहा है अपना और मानिपूर दिख रहा है नागा लेंड दिख रहा है मिजोरूम दिख रहा है हाना और दिख रहे हैं साउट ये अपने एरिया कि एक पतली सी वो है क्या बोलते हैं ज्वंट के निक ले एक पतली से इसको बोलते हैं हाथना इसको और इसको इंडिया को करता इसके इस चिकन नेंखिया है वो नेँछे बंगला देसं ऑपन नेपाल है तो नेumaल है वैसे भी किससे में निऊड में लिए तो इसको जादा भरूसा करते निया पुराना पाकिस्ता नी तो उसको ज्यादा भरोसा करते निया तो अब देखो अगर मानलोब वार सिचुएसन आती है वार सिच्वेशन आती है और अगर चाइना ने इस जो अपना क्या बोलते हैं इसको यह सीलिक बोडी करीडोर है जिसको चिकन नेक बोलते हैं अगर वहाँ पार उसने कबजा कर लिया जो कि ज्यादा टफ चीज नहीं है तो अपना यह जो टोटल यह अपने स्टेट है जो करी जो उसकी आदत है कि भड़काना ही कि हाना वो मुहले की चाची टाइप हर करते है उसकी चाइना की हाना तो जैसे उसको अगेट किया अपने तो अगर म्यामार भी इंडिया के साथ आ गया और चाइना के साथ चला गया तो म्यामार के बोल्टर किससे लग रहा है आप द अभी भी बोलता है कि on natural presence हमारा हिस्सा है ठीक है जो परडोसी नहीं होते है अपने जैसे आप नॉर्मल देखो इंडिया में जो परडोसी होते हैं हाना अगर उसे देखा कि बगार परडोसी सोड़ी से कम जोर है तो उसकी जब इन में थोड़ा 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 कि उसकी आधात होती है इंडिया में आपने देखा यह होगा ये नॉर्मल चीज तो वैसे चायन भी परडोसी है हाना जो इंडिया में घुसना अ चाह रहा है हाना अभूल रहा है तो और पर सामारा है वह तो अगर आप देख रहो इस चार स्टेट की दिखत क्या है कि स्टार स्टाने फिर बने तो तो लिएसे आपने अलालग तेस चाहिए है कि इसके वह बॉर्डर बनाएंग प्रॉर्सस शाएक पूरया acids क्या नाम है 2 अपना देखो थे जैखों सेना इंडिया अगेत हो जाएगी हाना यहाँ चाइना इश की हेल्प करेगा और मैमार के थूर चाइना अपने हाँ अ अब एक वो भी है जिसे जो नागालेंड है इसमें क्या होता है कि नोग चाहते हैं कि हमारा रमी यात्य है आणा जाते है क्या होता है वह संदिय मैं हमीरा साथ ऐसी है कि जब भी ऐसा कूछ होता है तो यंदिया और मुस्ट्री मिलके उनको फगड़ती है एक है तो चीशना बहुत है अब होता है कि यह कुछ एक्पोर्ड करना है या तो सिलिगोडी कोरिडोर से अपन करते हैं हाना अपन बांगलादिस का रास्ता अपन बांगलादिस के थुरू भी जा सकते हैं लेकर बांगलादिस के थुरू कभी जाते नहीं है अब वो पता नहीं क्यों नहीं जाते हैं बस नहीं जाते हैं भरोसा नहीं है उसके उपर, तो अब क्या होता है, अपन नीचे जाते हैं, हादा, तो यहाँ पास का एक वो है, क्या बोलता है, port है, sitway port, हादा, Myanmar का sitway port है, तो अपन Myanmar का sitway port को use करते है, और फिर अपना connection पर बनाते हैं अपने area में यहाँ से, जितने भी अपने state हो है, ठीक ह से वहाँ पास अपनी क्या स्टैनिक से सासा नहीं लगा हुआ है हाना अभी तो चुना हुए थे कुछ टाइम पहले तो वहाँ पास हमेशा से इंडिया ने वहाँ की आर्मी से बात करिया तो उसके अंगेश्ट जाना तो बहुत बाई दिक्कर है का में तो इसलिए इंडिया आभी सब कुछ बोल नहीं रहा था अब जैसे एसे अंगेश्ट बीनिट करो वहां कि यथा इस्टित को अच्छी करो ना वहां तो एक वर्ड भी नहीं था यहां कि आप छोड़ो यह क्या वहां के जो जो चुनी सरकार्ति उसको बनाओ ऐसा उसमें पोईंट है नहीं था है क्योंकि उनको पता आपन यह पॉइंट बोलेंगे तो रिस्पॉंस हाना बहुत मुस्किल है अब यह पॉइंट मेरा करें देख फिर आगे अगर इस पॉइंट में आगे काम करते हैं तो हो सकता है कि आगे यहां लोक्तंत स्थापिस हो जाए तो यही दिक्कती अब यह पॉइंट इंडिया का सूट किया तो इंडिया ने बोल दे हाँ हम भी आपसे सहमत है लेकिन USA और बागे कंट्रीज के अगेंट अभी भी लेकिन देखते हैं फिचर में क्या होता है फिलाल तो सही है तो आपको यह ASEAN कंट्रीज के नाम याद रखनें क्योंकि अभी आप जो भी एक्जाम दो कि आगे जो भी एक्जाम होगे तो आपके ASEAN कंट्रीज के नाम तो हर एक्जाम में पूछे जाता है वार, जैसे मैंने लिख दिया एक बार में सारा तो तो मैंने भी याद किया नया है तो ईसकी भी एक ट्रक है ओठी के ट्रिक है, हाँ ट्रिक है, उसकी आभी नहीं बताउँगा Asian countries में plus 1 अगर आप plus 1 एक और country सब meeting करते हैं, Asian plus 1 क्या लाती है Asian plus 3 भी होती है Asian plus 3 countries होती है और Asian plus 8 Asian plus 8 होती है इसमें Asian की 10 countries होती है साथ में 8 countries और होती है participant करती हूँ इसको EEA भी बोला जाता है तो यह पूरी Asian countries की बात और आपने समझा यह 5 points क्या थे इंडिया ने इसमें क्यूँ अपना क्या अपनी हामे भरी अपना क्यूँ इसमें सायोग दिया तो आपको इस सारी जीज़े समझ में आगी होंगी मुझे ऐसा लगते हैं आपको इस सेसन कैसा लगा आपको इस वीडियो कैसा लगा बताईएगा जरू प्लीज चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए ज्यादा ज्यादा सेयर करिए चली जाते जाते मैं आपके लिए एक कुश्चन छोड़के जा रहा हूँ बताईएगा जरूर विचार जरूर करिएगा जो भी सेसी की तियारी कर रहे होंगे या MBPAC, UPSC या फिर नॉर्मल ही जो भी 10 तक पढ़ा हुआ इंसान होगा तो वो एक बार विचार जरूर कर सकते हैं लेकिन जो SST के त्यारी कर रहे है PST के त्यारी कर रहे है उनको तो बहुत समझ के इसका अंसर देना है ठीक है question क्या है question बहुत simple है लगता है सुनने में लेकिन बहुत complicated अगर आप इसको अपने समविधान जो लिखा हूँ उसकी हिसाब से आप सोचोगे तो बहुत कॉपलिकेशन है इसमें ठीक है कोश्चन क्या अभी आपने कुछ समय पहले सुना होगा कि अपना इलाहबाद हाई कोट ने यूपी के चार्थ सहरों में लॉक्डाउन का आदेश दे दिया ठीक है इलाहबाद क्या अपना वाडार शी हो गई आना कानपुर हो गया गोराकपुर हो गया और एक एदवर प्रियाग राज ठीक है इसमें क्या हुआ हुआ लॉक्डाउन का आधेश दे दिया हाना अब यह बताइए जैसे आपने थोड़ी बहुत भी पढ़ी होगी पॉल एक्जेक्यूटीब पावर और अपना जूडिसरी पावर अपना जूडिसरी पावर दोनों को सेपरेट करता आर्टिकल 15 ठीकेट यह जो अपना लॉगडोन लगाने का आधेश था यह तो अपने किसके अंडर आएगा एक्जेक्यूटीब के अंदर आना चाहिए हाणा लेकिन फिर हाई कोट ने इसमें फैसला कैसे दिया कोश्चन दो बनता है लेकिन हाँ यह पिया गवर्मेंट आगे गई सुप्रिम कोड में तोयां दिश्टे मिल गया इनको वो तो अलग मैटर है लेकिन इसने दिया क्यों क्योंकि समिधार के इसाब से आर्टिकल 50 के इसाब से तो अपना एजेक्यूटी पावर और जूडिस इसें रिएक्येणि न दिश्टिरे पावर है ना जृडिस्री पावर में एक्ग्योटी पावर के एंटरी होगी ना एक्ग्योटी प्वर के इंटरी होगी ठीक है आटिल और अलेस अगर आपके मौलिक अदिकार हाणा उनThis नहीं कोई आच या तो सुप्रेम Kort या सकते है अपन लेकिन हाई कोर्ट ने लॉक्डॉन का अधिस किस बेसिस में दिया तो इस्टेड़ी करिएगा आप कि अगर आठिक 50 में डिस्क्राइब क्या गया है कि दोने के पावर सा लग है तो इसके पावर विसी इंटरसर कैसे किया क्यों किया वहां अन पर तो बैठे नहीं है ज सोचिएगा जरूर क्योंकि आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट आई है हाना जरू पूछा जाए किसे न किसे एक्जाम में जरूर यह पॉइंट जरूर उठेगा कि इस इस्टेडी में कि ऐसा हुआ क्यों था हाना तो बताईएगा जरूर थैंक्यू धन्यवाद लाइक क टी का बताईएंट लिए जरूर से इसक्या कि एक इसुतष तोरह जरूर कि इस एक नरूरर चांऊ जरूर नरूर से विए उछांटाँ विए हां जरू हां जरूर यह जरूरू से इस हां लिएिए में कि लिए उन्यवादायों नरूरो हक billionaire रहां कि आपके अ